हेलो एवरीवन, नमस्कार। एक बार फिर स्वागत है आप सभी का LODHAJI CLASSES के बीए प्लेटफॉर्म पर। दोस्तों B.A. 1st year में राजनीति विज्ञान पर हमारा डिस्कस चल रहा था, जिसमें हमने राजनीति विज्ञान के अंतर्गत राजनीतिक सिद्धांत वाला टॉपिक, माफ करना, सब्जेक्ट हमने लिया है। तो दोस्तों इसके अंतर्गत आज हमारा ये थर्ड सेशन होने जा रहा है, जिसमें आज हम बात करेंगे राजनीति विज्ञान के क्षेत्रों पर। क्लियर दोस्तों? चलिए शुरुआत शुरू करते हैं अपना सेशन, डायरेक्टली शुरू करते हैं। उससे पहले मैं आप लोगों को बता दूं कि B.A. 1st year में जो है इन पांच B.A. 1st year की राजनीति विज्ञान के अंतर्गत हम इन पांच सब्जेक्टों को कवर करने वाले हैं। क्लियर है? चलिए तो दोस्तों शुरुआत करेंगे डायरेक्ट अपने सेशन की, शुरुआत करेंगे डायरेक्ट सेशन की, जिसमें अभी तक मैं आपको बता दूं कि फर्स्ट यूनिट के अंदर फर्स्ट टॉपिक में हम राजनीति सिद्धांत का अर्थ और महत्व को डिस्कस कर चुके हैं। इसके बाद राजनीति के अध्ययन के दृष्टिकोण पर डिस्कस कर चुके हैं, और जो आज थर्ड सेशन हमारा होने जा रहा है इसमें हम बात करेंगे राजनीति विज्ञान की। क्लियर है? तो राजनीति विज्ञान के क्षेत्र की हम इसमें अच्छे से डिस्कस करेंगे, और आज का पूरा सेशन किन बिंदुओं पर, किन पॉइंटों पर बेस्ड होगा, इसको मैं आपको बता दूं दोस्तों। सबसे पहले हम इसमें व्याख्या की बात करेंगे, उसके बाद परंपरागत दृष्टिकोण, और लास्ट में दोस्तों हम आधुनिक दृष्टिकोण पर चर्चा करेंगे। जरा समझिए, ये इस, इस प्रकार का पूरा फॉर्मेट लाने का हमारा उद्देश्य क्या होता है कि दोस्तों देखिए, हम ये चाहते हैं, हमारा अहम उद्देश्य ये है कि आप टॉपिक को समझने के साथ ही साथ में आप अपनी आंसर राइटिंग भी, कि आपको एग्जाम में कॉपी में आंसर किस फॉर्मेट में लिखना चाहिए वो भी हम आपको समझाते हुए चले। तो ये फॉर्मेट जो हमारा विशेष फॉर्मेट आता है आपको समझाने के लिए, वो फॉर्मेट इसी उद्देश्य से आता है ताकि आप समझने के साथ साथ आप जो है राइटिंग स्किल भी सीखते हुए चले। क्लियर है? चलिए दोस्तों, तो शुरुआत करते हैं अपने सेशन की, और एक एक करके सबसे पहले हम व्याख्या पर डिस्कस करेंगे। व्याख्या के अंतर्गत हम बात करेंगे, देखिए व्याख्या मतलब क्या होता है कि हमारे पूरे टॉपिक का जो एक सारांश होता है, जो महत्वपूर्ण बात होती है, जो उसका स्टार्टिंग में जो हमें उसके एज ए इंट्रो लिखना होता है, उस इंट्रो पर ही हम यहाँ पर व्याख्या के अंतर्गत डिस्कस करते हैं। ठीक है ना? तो व्याख्या में हमें बात करनी है राजनीति विज्ञान के क्षेत्र की। अब जरा ये समझिए कि ये क्षेत्र क्या होता है, ये क्षेत्र क्या होता है। अगर आपने क्षेत्र वाला बिंदु पॉइंट अगर समझ लिया तो आप कंप्लीटली समझ जाएंगे कि आपको इसके अंतर्गत पढ़ना क्या है। क्षेत्र अगर आपको समझ आ चुका है कि क्षेत्र के अंतर्गत हमें क्या डिस्कस करना है राजनीति विज्ञान के, तो आप इस टॉपिक को ही भली भांति रूप से समझने के लिए सक्षम हो जाएंगे। चलिए बात करते हैं सबसे पहले हम राजनीति विज्ञान के क्षेत्र की। तो क्या होता है ये क्षेत्र?
ये क्षेत्र क्या होता है? देखिए, राजनीति विज्ञान अब ऐसा तो नहीं है कि ये आज के समय का कोई जो है एक शास्त्र है या राजनीति विज्ञान जो एक अचानक ही डेवलप हो चुका है। पहले वाली क्लासेस में हमने डिस्कस भी किया था कि इसका विकास किस प्रकार से हुआ, कैसे इसका डेवलपमेंट हुआ है। इसमें जो है हम प्राचीन जो राजनीतिक चिंतन है उन पर हम डिस्कस कर चुके थे इसके बारे में, ठीक है। तो दोस्तों जो राजनीति विज्ञान है प्राचीन समय में और आज के समय में, ठीक है, हालांकि प्राचीन समय और आज के समय में काफी डिफरेंस पाया जाता है राजनीति विज्ञान के अंतर्गत। जो राजनीति आज से हजार साल पहले थी या सौ साल पहले थी, वही राजनीति आज कुछ अपने नए रूप में आ चुकी है। क्लियर है ना? तो दोस्तों अब कहने का अर्थ यह है कि जो प्राचीन समय में जो राजनीति थी वो किस किस क्षेत्रों पर व्याप्त थी, अर्थात कि वो समाज का या राज्य का या किस किस का अध्ययन करती थी प्राचीन समय की राजनीति, और आज की जो राजनीति है अर्थात आज जो आधुनिक राजनीति है वो किस किस का अध्ययन करती है, ये हमारा मेन टॉपिक है। तो जिस का जिस क्षेत्र तक वो व्याप्त है, जिस जिस क्षेत्र का वो अध्ययन करने के लिए सक्षम है, वही इस राजनीति का हमें क्षेत्र बताने हैं इस सेशन के अंतर्गत, ठीक है ना। तो इसके लिए हम दो दृष्टिकोणों को अपनाएंगे, परंपरागत दृष्टिकोण अर्थात कि प्राचीन समय में जो राजनीति थी उसकी बात करेंगे, और साथ में हम आधुनिक दृष्टिकोण की बात करेंगे। क्लियर है? चलो आइए थोड़ा सा डिस्क्रिप्शन भी पढ़ लेते हैं, जिससे कि हमारा और आपका जो ये कंसेप्ट है क्लियर होता चले, ताकि आप पीडीएफ पढ़े तो आपको कोई कंफ्यूजन ना हो। राजनीति विज्ञान के क्षेत्र का निर्धारण करना आज के समय में कठिन कार्य है, क्योंकि इसका क्षेत्र बहुत व्यापक और विस्तृत है, व्यापक और विस्तृत है, ठीक है। मानव जीवन का शायद ही कोई ऐसा पहलू हो जो राजनीति का रूप धारण ना कर ले और इस प्रकार राजनीति विज्ञान के अध्ययन का विषय ना बन जाए। अब इसका पॉइंट का अर्थ यह होता है कि आज के समय में अगर हम आधुनिक समय की बात करें तो मानव जाति का अर्थात किसी भी व्यक्ति का इस जीवन का कोई भी ऐसा पहलू या ऐसा पक्ष नहीं है जो राजनीति का रूप धारण ना कर ले। अर्थात ये कि आज मानव जो भी कार्य करता है, जो भी कार्य करता है, जिस फील्ड में भी रहता है, वहां किसी न किसी रूप में राजनीति जरूर पाई जाती है। हर एक क्षेत्र में राजनीति पाई जाती है। तो कहने का अर्थ यहां पर यही बन रहा है कि अगर मानव जीवन के प्रत्येक पहलू में राजनीति है तो फिर उस हर एक पहलू का अध्ययन करने का जो कार्य होगा वो राजनीति विज्ञान के अंतर्गत ही होगा। क्लियर है? तो इसी के साथ में राजनीति विज्ञान के क्षेत्र को सुविधा और व्यवस्था की दृष्टि से अच्छे से समझने के लिए दो भागों में इसको बांट दिया जाता है, एक परंपरागत राजनीति, परंपरागत राजनीति और एक आधुनिक राजनीति। क्लियर है ना? चलिए अब इस परंपरागत और आधुनिक जो दृष्टिकोण है हमारे, इनको हम अच्छे से एक एक करके समझ लेते हैं, जिससे हमारा पूरा मैटर ही ये पूरा क्लियर होता चले। सबसे पहले हम बात करेंगे परंपरागत की, परंपरागत राजनीति की।
स्लाइड कंप्लीट होने के बाद में थोड़ा साइड में हो जाऊंगा, अगर आप नोट डाउन कर रहे हैं तो आराम से कर पाएंगे, ठीक है। पहले समझ समझ ले, उसके बाद में मैं साइड में हो जाऊंगा। वीडियो को पॉज करके आराम से लिख लें उसको, कोई जल्दबाजी नहीं है। क्लियर है? चलिए, परंपरागत राजनीति या परंपरागत दृष्टिकोण। दोस्तों परंपरागत मतलब क्या हुआ, पहले बस इसको अच्छे से समझिए। परंपरागत मतलब ये कि जब से राजनीति विज्ञान का उद्भव होना प्रारंभ हुआ उसी को हम परंपरागत दृष्टिकोण कहेंगे। तो राजनीति का जो प्रारंभ होना प्रारंभ हुआ ये हम यूनान से मानते हैं, ठीक है ना। तो यूनान में जो प्राचीन राजनीतिज्ञ थे, प्राचीन राजनीतिज्ञ थे, हमने पहले वाले सेशन में पढ़ा था कि जो प्राचीन राजनीतिज्ञ थे वो सबके सब दार्शनिक थे, दार्शनिक थे। तो प्राचीन समय की जो राजनीति थी उस पर दर्शन शास्त्र का विशेष प्रभाव था। क्लियर है? और उस समय में मानव के प्रत्येक पक्ष का अध्ययन राजनीति के अंदर किया जाता था, मानव के प्रत्येक पक्ष का। ऐसे कहें कि मानव और राज्य, मानव और राज्य दो अलग नहीं थे बल्कि वो एक ही थे। तो इसका अर्थ क्या हुआ कि मानव के हर एक पहलू का अध्ययन राजनीति के अंदर किया जाता था। और इसलिए कहा जाता था कि राजनीति और नैतिकता दोनों अलग नहीं थी बल्कि वो भी एक ही थी। कि जब मनुष्य के प्रत्येक पहलू का अध्ययन अगर आप राजनीति के अंदर कर रहे हो तो उस राजनीति का तो नैतिक बनना अवश्यंभावी हो जाता है। क्लियर है ना? तो इसी प्रकार से दोस्तों ये समय और आगे बढ़ता चला गया। बढ़ने के बाद में एक 1948 में अमेरिका में यूनेस्को, यूनेस्को जो कि एक अंतर्राष्ट्रीय संगठन है, उसकी एक मीटिंग, एक सम्मेलन भेजता है। उस सम्मेलन में जाकर के ये डिसाइड किया जाता है कि जो राजनीति है, कब? 1948 में, उससे पहले परंपरागत रूप से चली आ रही थी, मतलब व्यक्ति के प्रत्येक पहलू का अध्ययन हो रहा था राजनीति के अंदर। लेकिन 1948 में यूनेस्को के जो सम्मेलन होता है अमेरिका में, उसमें कुछ राजनीतिज्ञ उस सम्मेलन में शामिल होते हैं और फिर वो डिसाइड करते हैं कि अब राजनीति विज्ञान अर्थात राजनीति का अब कौन सा क्षेत्र होगा, अर्थात किस किस का अध्ययन करेगा, क्या प्रत्येक पहलू का करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। तो एक बार पहले समझ लीजिए, उसके बाद वापस स्लाइड पे आएंगे, तब इसको एक बार रीड आउट भी कर लेंगे। क्लियर है? तो वहां पर यूनेस्को में जो बात हुई दोस्तों, उसके अकॉर्डिंग सबसे पहली चर्चा यहां पर हुई है कि मानव के राजनीतिक जीवन का अध्ययन होना चाहिए। क्या कहा उन्होंने यहां सम्मेलन में, क्या डिसाइड हुआ कि यूनेस्को में जो डिसाइड हुआ वो ये हुआ कि अभी तक राजनीति जो विज्ञान थी वो मानव के प्रत्येक पहलू का अध्ययन कर रही थी, चाहे वो राजनीतिक हो या सामाजिक हो या आर्थिक हो या कोई सा भी क्षेत्र हो, हर एक का अध्ययन जो है राजनीति ही कर रही थी। लेकिन अब 1948 में यह डिसाइड हुआ कि अब राजनीति विज्ञान मानव के प्रत्येक पहलू का अध्ययन ना करते हुए सिर्फ राजनीतिक पहलू का अध्ययन करेगी। क्लियर है? उसके बाद में दोस्तों आगे कहानी आगे बढ़ती है, राज्य का अध्ययन। तो राज्य का जो राज्य मानवों से, व्यक्तियों से, मानव समाज के जो व्यक्ति हैं उनसे जो मिलकर राज्य बना है, उसका अध्ययन भी अब कौन करेगा? राजनीति विज्ञान करेगी। जबकि पहले पहले राज्य और राजनीति सब एक ही हुआ करते थे, है ना। तो राज्य का अध्ययन करने का कार्य भी किसको सौंपा गया दोस्तों? राजनीति विज्ञान को सौंपा गया। अगला है सरकार का अध्ययन। भाई सरकार का अध्ययन होगा तभी तो आप राज्य का अध्ययन कर पाएंगे, है ना। तो सरकार के अध्ययन का महत्वपूर्ण कार्य भी राजनीति विज्ञान को दिया गया। इसके बाद में स्थानीय, राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय जितनी भी समस्याएं हैं उनका अध्ययन भी राजनीति विज्ञान के अंतर्गत करने की बात कही गई। कब हुआ दोस्तों ये चेंजेस? 1948 में। और अब इसी दौर के बाद से ही आधुनिक काल स्टार्ट हो जाएगा, आधुनिक दृष्टिकोण स्टार्ट हो जाएगा। इसके बाद जितने भी राजनीतिज्ञ आएंगे वो सब आधुनिक कहलाएंगे, ठीक है ना। लेकिन इससे पहले की कहानी कुछ और थी। तो एक बार वापस से पिछली स्लाइड पर अपन आते हैं और एक बार फिर से उसको डिस्कस करके उसको समझने का प्रयास करते हैं। एक बार रीड आउट करेंगे, अपने आप समझ आ जाएगा अब ये, अगर आपने ध्यान से सुना है इसको तो। चलिए, प्राचीन यूनान में प्राचीन यूनान में राजनीति विज्ञान के अध्ययन का जो क्षेत्र समस्त नागरिक जीवन रहा है। अब समझिए जरा इसको, क्या कहा गया है कि प्राचीन समय में राजनीति के अध्ययन का जो क्षेत्र था, मतलब राजनीति जो थी वो मानव के प्रत्येक क्षेत्र का, सभी नागरिकों का अध्ययन, मतलब प्रत्येक नागरिक के जीवन का, पूरे जीवन काल का अध्ययन करता था ये। क्लियर है? तो उस समय में राज्य, उस समय राज्य और समाज में क्या कोई अंतर नहीं था, मतलब राज्य और समाज एक ही हुआ करती थी। इसी प्रकार से नैतिकता और राजनीति में भी कोई अंतर नहीं होता था, बिल्कुल ना भाई। पूरी समाज का और समाज के प्रत्येक व्यक्ति के पूरे संपूर्ण जीवन काल का अध्ययन अगर आप करोगे तो उसमें नैतिकता तो आना ही आना है। क्लियर है? तो नैतिकता और राजनीति में कोई अंतर नहीं था, ठीक है। तो मानव जीवन के प्रत्येक पहलू राज्य के क्षेत्राधिकार में आते थे और राजनीति विज्ञान के अध्ययन का केंद्र बिंदु भी राज्य हुआ करता था। क्लियर है? लेकिन 1948 में, 1948 में 1948 में यूनेस्को के द्वारा अमेरिका में एक सम्मेलन आयोजित किया जाता है जिसमें राजनीतिक विज्ञान के बड़े-बड़े विद्वान शामिल होते हैं और फिर वो विद्वान मिलकर के राजनीति विज्ञान के क्षेत्र के लिए क्या डिसाइड करते हैं ये आपने आगे अभी देखा। ये चार बातें यहाँ विशेष करके डिसाइड की जाती है कि इस इसका अध्ययन अब जो है राजनीति विज्ञान के अंतर्गत किया जाएगा। ठीक है, जो भी दोस्त नोट डाउन कर रहे हैं जल्दी से साइड में हो रहे हैं, वीडियो को पॉज करके रोक करके और फिर आराम से लिख ले, ठीक है। उसके बाद फिर से वीडियो को कंटिन्यू कर दे, ठीक है। रिकॉर्डेड क्लास का यही फायदा होता है, जब चाहो रोको जब चाहो चलाओ, अपने टाइम के अकॉर्डिंग कभी भी लेक्चर देख सकते हो। लेकिन लाइव में ऐसा नहीं होता ना, इतना टाइम नहीं मिलता है। अगर हम साइड में होंगे नोट डाउन करने के लिए तो उतना हमें रुकना पड़ेगा, क्लास में डिले होगी। चलिए, अब दोस्तों ये जो यूनेस्को में जो ये चार बातें डिस्कस की गई, इन्हीं चार बातों को हम एक एक करके थोड़ा समझने का प्रयास करते हैं, जिससे कि आपकी आंसर राइटिंग और स्मूथ और इजी हो जाए, आपको प्रॉब्लम ना रहे एग्जाम में आंसर राइटिंग करते वक्त। सबसे पहले हम बात करेंगे कि मानव के प्रत्येक पहलू की जगह अब राजनीतिक जीवन का अध्ययन, राजनीतिक जीवन का अध्ययन, ठीक है। तो 1948 से पहले यूनेस्को में सम्मेलन आयोजित आयोजित हुआ, उससे पहले राजनीति का जो क्षेत्र था वो मानव का, मानव जीवन का प्रत्येक पहलू था, लेकिन अब अब सिर्फ राजनीतिक पहलू ही रहेगा अध्ययन का विषय, ठीक है। तो राजनीति विज्ञान मनुष्य के समस्त जीवन का अध्ययन नहीं करता, बल्कि मानव जीवन के उस भाग का, उस भाग का अध्ययन करता है जिसका संबंध राजनीति समाज से होता है। किसका संबंध, जिसका संबंध किससे होता है दोस्तों? राजनीतिक समाज से होता है। इस प्रकार राजनीति विज्ञान मानव और राज्य के पारस्परिक संबंधों, व्यक्ति के नागरिक अधिकारों और कर्तव्यों का अध्ययन राजनीति विज्ञान के अंतर्गत किया जाता है। क्लियर हुआ? नेक्स्ट है राज्य का अध्ययन। तो दोस्तों राज्य का अध्ययन का कार्य भी विशेष रूप से राजनीति विज्ञान को ही प्रदान किया गया। राजनीति विज्ञान का प्रमुख अध्ययन विषय क्या है दोस्तों? राज्य है। राजनीति विज्ञान का जो सबसे प्रमुख जो अध्ययन का विषय है वो क्या है? राज्य है। और राजनीति विज्ञान इसी राज्य के, इसी राज्य के अतीत, राज्य के अतीत, वर्तमान और भविष्य तीनों कालों का अध्ययन करता है। कौन? राजनीति विज्ञान। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट है सरकार का अध्ययन। तो दोस्तों सरकार के अध्ययन के अंतर्गत आप भी अच्छे से समझते हैं, अगर सरकार का अध्ययन नहीं किया जा सक, नहीं किया जाएगा तो बताइए क्या किसी भी प्रकार से राज्य से संबंधित किसी प्रकार का कोई डाटा उपलब्ध हो पाएगा? भाई राज्य को समझना है तो पहले जनता और फिर सरकार, इनका तो अध्ययन आपको करना ही पड़ेगा, ठीक है। तो जिस प्रकार से राजनीति विज्ञान को मानव के राजनीतिक जीवन का, राजनीतिक जीवन के मतलब मानव जीवन के राजनीतिक पहलू का जो अधिकार दिया गया अध्ययन का, तो उसी प्रकार से राज्य का भी दिया गया, ठीक है ना। तो राज्य का अध्ययन करने से पहले किसी भी विज्ञान को या किसी भी शास्त्र को पहले किसका अध्ययन करना होगा दोस्तों? सरकार का अध्ययन करना होगा। तो सरकार का, सरकार राज्य का सबसे महत्वपूर्ण अंग होता है, सबसे महत्वपूर्ण एक अंग होता है। सरकार के बिना राज्य का अध्ययन संभव नहीं है, संभव नहीं है। तो सरकार के अध्ययन में क्या-क्या बातें शामिल होगी? नंबर एक, सरकार के विकास का अध्ययन, कि सरकार किस प्रकार से विकास कर रही है या पिछले वर्षों में किस प्रकार से उसने विकास किया है। विभिन्न प्रकार की शासन प्रणालियों का, विभिन्न प्रकार की शासन प्रणालियों का तुलनात्मक अध्ययन करना, तुलनात्मक अध्ययन करना, जो आप सेकेंड ईयर में पढ़ते हैं ना, तुलनात्मक अध्ययन, कॉम्परेटिव politics.
वो इसी का विषय है। ठीक है, नेक्स्ट नंबर तीन है सरकार के विभिन्न अंगों के संगठन कार्य व उनके पारस्परिक संबंधों का अध्ययन करना। नेक्स्ट निर्वाचन प्रणाली, राजनीतिक दल, लोकमत, स्थानीय शासन आदि का अध्ययन भी राजनीति विज्ञान के अंतर्गत ही शामिल होता है। क्लियर है। नेक्स्ट एंड लास्ट पॉइंट है दोस्तों, परंपरागत दृष्टिकोण के अंतर्गत, परंपरागत दृष्टिकोण के अंतर्गत लास्ट पॉइंट है, लास्ट पॉइंट है स्थानीय, राष्ट्रीय और अंतरराष्ट्रीय समस्याओं का अध्ययन। अब जरा इसको समझिए थोड़ा सा अच्छे से, इसमें आपकी आंसर राइटिंग बहुत प्यारी हो जाएगी। इसको डाटा को जो मैंने इसको स्लाइड में एक छोटा सा डाटा प्रोवाइड किया है, इसको आप बहुत बड़ा बना सकते हैं। जितनी आपको आवश्यकता, जितने शब्दों की आवश्यकता आंसर राइटिंग करते वक्त, उतने शब्द आप इसके अंतर्गत लिख सकते हैं। देखिए तीन बातें यहां पर जोड़ी गई है कि राजनीति विज्ञान का अभी तक जो हमने अध्ययन किया उनके अलावा एक महत्वपूर्ण अध्ययन और होता है राजनीति विज्ञान का, और वो होता है अगर कोई स्थानीय समस्या हो किसी देश की, अगर क्षेत्रीय है ना, उसी को हम स्थानीय बोलते हैं, तो अगर किसी देश की स्थानीय या क्षेत्रीय समस्या हो या राष्ट्र स्तर की समस्या हो या मतलब देश के देश के स्तर की समस्या हो या फिर अंतरराष्ट्रीय स्तर की समस्या हो, तो इन तीनों समस्याओं के समस्याओं और समस्याओं के समाधान का जो अध्ययन किया जाएगा वो भी राजनीति विज्ञान के अंतर्गत ही किया जाना चाहिए। ठीक है, तो इसकी व्याख्या इस प्रकार की जा सकती है कि राजनीति विज्ञान के अंतर्गत किसी भी देश की स्थानीय, राष्ट्रीय या अंतरराष्ट्रीय समस्याओं के अध्ययन के साथ ही साथ उनका समाधान भी राजनीति विज्ञान के द्वारा प्रस्तुत किया जाता है। ठीक है, उदाहरण के लिए दोस्तों हम उदाहरण के लिए कुछ इस प्रकार ले सकते हैं, जैसे कि भारत की अगर हम बात करें तो स्थानीय समस्याओं को लेकर के, स्थानीय समस्याओं को लेकर के पंचायती राज की स्थापना की गई। पंचायती राज की, पंचायती राज की स्थापना किस स्तर पर हुई है दोस्तों? स्थानीय सरकार के स्तर पर हुई है, पंचायती राज है ना, पंचायत के लेवल पर हुई है। इसके बाद में अगर हम राष्ट्रीय स्तर की बात करें दोस्तों, तो राष्ट्रीय स्तर से जो सांप्रदायिक द्वेष है, जो सांप्रदायिक द्वेष है उनको समाप्त करने के लिए, भाषावाद को समाप्त करने के लिए, क्षेत्रीयतावाद को समाप्त करने के लिए विभिन्न प्रकार के सरकार के द्वारा कानून लाए जाते हैं। तो वो कानून किस प्रकार लाए जाएंगे भाई? उनका अध्ययन भी तो राजनीति विज्ञान के, राजनीति के अंतर्गत ही होता है ना, तो राजनीति के द्वारा ही वो जो है उसकी सुविधा प्रोवाइड की जाती है, समाधान प्रोवाइड किया जाता है। ठीक है ना। तो और भी कई प्रकार की योजनाएं लागू की जाती है। इन सब के अलावा अब अगर हम बात करें अंतरराष्ट्रीय स्तर की, अंतरराष्ट्रीय स्तर की, तो दोस्तों अंतरराष्ट्रीय स्तर पर भी, भी विश्व शांति को बनाए रखने के लिए कई प्रकार की योजनाएं लागू की जाती है, और ये किसके द्वारा की जाती है? तो राजनीति के द्वारा ही की जाती है। मेरे ख्याल से अब तक आपका ये सेशन जो है व्याख्या और परंपरागत दृष्टिकोण पूरी तरह से क्लियर हो चुका होगा। अगर है, जी हाँ, अगर हुआ है तो यस करके जरूर कमेंट कर दीजिएगा, जिससे मुझे समझ आ जाए कि हाँ आपका सेशन क्लियर होता चल रहा है।
चलिए अब नेक्स्ट में हम बात करेंगे आधुनिक दृष्टिकोण की, कि आधुनिक दृष्टिकोण के अंतर्गत अब देखिए 1948 से जैसे ही यूनेस्को का अमेरिका में सम्मेलन आयोजित हुआ और वहां पर प्रस्तुत या कहें कि वहां पर भाग लेने वाले जितने भी वैज्ञानिक थे, जितने भी राजनीतिज्ञ थे, उन्होंने जो अपनी नई व्याख्या प्रस्तुत की राजनीति विज्ञान की, उसके बाद से जो सिलसिला शुरू हुआ वो आधुनिक दृष्टिकोण कहलाया। तो आधुनिक दृष्टिकोण के अंतर्गत हम क्या बात करने वाले हैं, जरा एक वस्तु समझ लीजिए दोस्तों, सारे पॉइंट ओपन कर लेते हैं जिससे समझने में हमें और आसानी हो जाए। आधुनिक विज्ञानवादियों ने, मतलब आधुनिक जो वैज्ञानिक है, मतलब आधुनिक जो विज्ञान शास्त्री है या कहें कि जो भी विज्ञानवादी है, उन्होंने मनुष्य को एक क्या कहा, विवेकशील प्राणी माना है। क्या माना है दोस्तों? विवेकशील प्राणी माना है। तो आधुनिक अर्थात कि देखिए 1940 के बाद के जितने भी राजनीतिज्ञ रहे हैं, जितने भी राजनीतिक विद्वान रहे हैं, उन्होंने मनुष्य को क्या कहा, एक विवेकशील प्राणी कहा है। ठीक है, और इसके अतिरिक्त एक भावनाशील प्राणी भी इसको कहा है। क्या कहा है? विवेकशील और भावनाशील। पॉइंटों को याद रखें दोस्तों, यहां पर इन्हीं से पूरा मैटर बनेगा, है ना। तो आधुनिक विज्ञानवादियों ने क्या कहा, मनुष्य को क्या माना, एक तो विवेकशील प्राणी माना है और साथ ही साथ भावनाशील प्राणी भी माना है। विवेकशील जो बुद्धि से काम लेता हो और एक भावनाशील जो दिल से काम लेता हो, दिमाग से नहीं, है ना। तो इसलिए मनुष्य के व्यवहार के अध्ययन पर जोर दिया गया है। मनुष्य के व्यवहार पर देखिए क्या होता है, समाज में कई प्रकार के लोग होते हैं भाई, कोई अपने मस्तिष्क के द्वारा काम करते हैं, मतलब उनके पूरे जो उनकी प्रकृति होती है मनुष्य की, किसी किसी मनुष्य की प्रकृति पर उसका मस्तिष्क हावी होता है और किसी किसी प्रकृति, किसी किसी मनुष्य की प्रकृति पर उसका मन हावी होता है। ठीक है, तो इस प्रकार से उनका व्यवहार बदलता रहता है। तो इस बदलते हुए व्यवहार का अध्ययन करने के लिए राजनीति विज्ञान आवश्यक है। तो राजनीति विज्ञान का यह भी एक महत्वपूर्ण कार्य बन जाता है कि भाई जो आज का मनुष्य है वो विवेकशील होने के साथ साथ में भावनाशील भी है, इसलिए जो है उसके व्यवहार का अध्ययन हमें करना चाहिए। ठीक है, तो राजनीति विज्ञान के आधुनिक क्षेत्र में कुछ बिंदुओं को लिया जाता है जिसके द्वारा आधुनिक व्यक्ति के, आधुनिक व्यक्ति समाज के व्यक्ति का अध्ययन कर पाना संभव हो। जैसे कि, जैसे कि मानव व्यवहार, मानव व्यवहार एवं प्रक्रिया, मानव व्यवहार एवं प्रक्रिया। तो यहां पर यह अध्ययन किया जाता है कि एक मानव, मानव समाज के अंदर राजनीतिक क्षेत्र में संकलित होते हुए किस प्रकार का अन्य लोगों से किस प्रकार का व्यवहार करता है या शासन के साथ किस प्रकार का व्यवहार करता है, उसका कार्य किस प्रकार का है, एक ये अध्ययन करना। दूसरा शक्ति का अध्ययन, शक्ति का अध्ययन, ठीक है, एक राज्य के अंदर शक्ति का अध्ययन करना भी राजनीति विज्ञान के लिए महत्वपूर्ण हो जाता है कि राज्य कितनी शक्ति का प्रयोग कर रहा है। आप भली भांति रूप से जानते हैं, जिस शासन व्यवस्था में शक्ति का प्रयोग अधिक किया जाता है वहां लोकतंत्र कम होता है, और जहां शक्ति का प्रयोग कम होता है वहां लोकतंत्र अधिक और मजबूत होता है, सशक्त होता है। क्लियर है? नेक्स्ट एंड थर्ड पॉइंट है सामाजिक मूल्यों के, सामाजिक मूल्यों के सत्तात्मक आवंटन का अध्ययन। सत्तात्मक आवंटन का अध्ययन, सामाजिक मूल्यों के सत्तात्मक आवंटन का अध्ययन मतलब ये कि जो समाज के जो व्यक्ति है, समाज के जो प्राणी है, उनका सत्तात्मक रूप से, सत्तात्मक क्या, किस प्रकार से उनका आवंटन किया जाए, मतलब कि महत्वपूर्ण जितनी भी सुविधाएं होती है उन सुविधाओं का आवंटन या वितरण किस प्रकार से किया जाता है, ये भी राजनीति के अध्ययन का एक प्रमुख विषय है। इसके अलावा निर्णय निर्माण, निर्णय निर्माण की किसी भी शासन व्यवस्था के अंतर्गत किस प्रकार से निर्णय लिया जाता है, जिसमें क्या जनता की भागीदारी होती है या नहीं होती है, और होती है तो कितनी होती है, तो किस प्रकार से यहां पर निर्णय लिए जाते हैं। नेक्स्ट है संघर्ष और समस्याओं का अध्ययन। संघर्ष और समस्याओं का अध्ययन तो समाज का शासन से, शासन का समाज से या समाज का समाज से किस प्रकार जितने भी संघर्ष होते हैं उन संघर्षों का अध्ययन करना और उन समस्याओं के लिए, उन समस्याओं को, उन संघर्षों को सुलझाने के लिए जो समाधान प्रस्तुत किए जाते हैं उन सब का अध्ययन राजनीति विज्ञान का एक विशेष क्षेत्र है। क्लियर होता चल रहा है ना दोस्तों? चलिए नेक्स्ट है, इस तरह, इस तरह आज राजनीति विज्ञान, विज्ञान दर्शन शास्त्र को छोड़कर सामाजिक विज्ञानों के अधिक नजदीक भी आ गया है। क्या कहने का अर्थ क्या निकल रहा है यहाँ पर देखिए, प्राचीन समय में हमने देखा था कि जो राजनीति विज्ञान था हमारा, जो राजनीति विज्ञान था उस पर दर्शन शास्त्र का सबसे ज्यादा प्रभाव था। क्यों था? क्योंकि वहां पर उस समय, प्राचीन समय में, यूनानी समय में, यूनान में प्राचीन समय में राजनीति के अंतर्गत जो अध्ययन किया जाता था वो मानव के प्रत्येक पहलू का होता था, सभी जीवन का होता था। अभी बताया ना आपको, चाहे वो ऐतिहासिक हो, चाहे वो अर्थशास्त्र का क्षेत्र हो, चाहे वो जो है आपका कोई सा भी नैतिक क्षेत्र ले लीजिए, या फिर आपका कोई सा भी, कोई सा भी क्षेत्र लेंगे, मतलब कि मानव जीवन के प्रत्येक क्षेत्र का अध्ययन पहले राजनीति में किया जाता था, ठीक है। लेकिन अब आधुनिक समय में सिर्फ व्यक्ति के सिर्फ राजनीतिक पहलू का ही अध्ययन किया जाता है। तो इस प्रकार से हम कह सकते हैं कि जिस तरह से उस समय में राजनीति विज्ञान पर दर्शन शास्त्र का प्रभाव बहुत ज्यादा था, क्योंकि जो जितने भी पहले विद्वान थे वो सबके सब क्या थे दोस्तों, दार्शनिक थे, तो उनका प्रभाव बहुत ज्यादा था। तो लेकिन अब, अब, अब अगर हम आधुनिक समय की बात करें तो राजनीति विज्ञान का जो अब प्रभाव, राजनीति विज्ञान पर जो प्रभाव रहा है वो सामाजिक विज्ञानों का रहा है। इससे राजनीति विज्ञान का क्षेत्र अब और ज्यादा बड़ा विस्तृत हो जाता है, क्योंकि इसमें मानव जीवन के राजनीतिक पक्षों और समुदायों का भी अध्ययन शामिल हो जाता है।
दैट्स ऑल, क्लियर हो चुका है दोस्तों। चलिए नेक्स्ट सेशन की अगर आप बात कर लें दोस्तों, अभी तक का सेशन कंप्लीट हो चुका है, यस, अगर हो चुका है तो यस प्लीज, ठीक है। और अगर कहीं पर कोई भी डाउट हो तो बिल्कुल निसंकोच होकर के आप हमें कमेंट पर आप बिल्कुल निसंकोच होकर बता सकते हैं कि सर ये डाउट चल रहा है। डाउट आप बताएंगे तो आपको हंड्रेड परसेंट उसका सोल्यूशन जरूर होगा। क्लियर है दोस्तों। बाकी के सेशन भी बहुत जल्दी स्टार्ट होने जा रहे हैं, बहुत जल्दी स्टार्ट कर रहे हैं दोस्तों। जानते हैं आप लोगों का एग्जाम अब बिल्कुल नजदीक है, आ चुके हैं, तो जो सेशन हम पहले कंटिन्यू कर रहे थे उनको फिर से कंटिन्यू कर देंगे। जैसे कि हिस्ट्री एक कल और नहीं बस परसों से कंटिन्यू हो जाएगी, सोशोलॉजी भी परसों से कंटिन्यू हो जाएगी, ठीक है। इसके अलावा जो भी इकोनॉमी वाले स्टूडेंट है वो भी ध्यान से सुन ले, मुश्किल से तीन या चार दिन और लग रहे हैं उनको। माइक्रो इकोनॉमी बहुत जल्दी हम उसको कंटिन्यू करने वाले हैं। क्लियर है। सभी सेशन धीरे धीरे अब अपने प्लेटफॉर्म पर आ रहे हैं, सब धीरे धीरे स्टार्ट हो जाएंगे, ठीक है ना। बस थोड़ी सी प्रॉब्लम रहती है दोस्तों हमें कि जो अभी टीम है, टीम की हमें बहुत ज्यादा कमी है, टीचर नहीं है हमारे पास फिलहाल, इस कारण से हम सभी सेशनों को एक साथ कंटिन्यू नहीं कर पा रहे हैं। अब जितनी क्षमता मेरी है अकेले के लेने की, मैं पूरी कोशिश कर रहा हूं आप लोगों की हेल्प करने की, ठीक है। चलिए नेक्स्ट सेशन में दोस्तों हम बात करेंगे तुलनात्मक अध्ययन की। कौन से तुलनात्मक अध्ययन की? आज जो परंपरागत दृष्टिकोण था उसके और आधुनिक दृष्टिकोण दोनों में क्या डिफरेंस है, तुम दोनों का तुलना करते हुए उसका अध्ययन करेंगे। क्लियर है। चलिए दोस्तों, तो फिर इसी के साथ में मिलेंगे नेक्स्ट सेशन में, नेक्स्ट सेशन में मिलेंगे। तब तक आप सभी का धन्यवाद। और हाँ, टेलीग्राम में बोलना नहीं भूलूंगा, टेलीग्राम जरूर ज्वाइन कर ले ताकि आपको सभी नोट्स, सभी क्लासेस के नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम मिलते रहे। सिर्फ फर्स्ट ईयर नहीं दोस्तों, सेकेंड ईयर भी, थर्ड ईयर भी, और बीए के बाद में अगर कोई कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो उसके नोटिफिकेशन भी आपको टेलीग्राम पर मिलेंगे। चाहे आप upsc की तैयारी करें, चाहे आप स्टेट पीसीएस की तैयारी करें, चाहे कोई से भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी करें, आपको भरपूर डाटा वहां पर प्रज्ञान हिंदी पर मिलने वाला है। डिस्क्रिप्शन में लोग, डिस्क्रिप्शन में जो है उसकी लिंक है प्रज्ञान हिंदी के नाम से, उसे आप एक बार विजिट जरूर करें, यूट्यूब चैनल है वो भी, ठीक है ना। और इस टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन कर ले दोस्तों, यहाँ पर सभी नोट्स और सभी क्लास के नोटिफिकेशन आपको यहीं मिलते रहेंगे, ठीक है दोस्तों। चलिए मिलेंगे नेक्स्ट सेशन में, तब तक आप सभी का धन्यवाद, थैंक यू।